राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय तीन, कर्म योग का श्लोक बाईस, संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण न न में अमिक्स किया, में पा, था के ऊपर जो आधा है उसको पा के साथ करना है पार्था, मात्रा के अंदर जो आधा है उसको था के साथ पार्थास, त पे ई की मात्रा पार्थास्ति, क पूरा है त के ऊपर आधा र, उसको क के साथ पढ़ेंगे कर, त पूरे के साथ आधा व तव और य पूरा कर्तव्य, शब्द पूरा होने के बाद य पे अनुस्वार आधा म कर्तव्यम। पहला चरण फिर से, न मे पार्थास्ति कर्तव्यम। दूसरा चरण देखते हैं, त्रिषु दोनों मात्राएं छोटी हैं, लंबा नहीं खींचना। लोकेशु की, की के बाद में है य, य क्या होता है, जो च वाली लाइन होती है, च छ ज झ और य, यहाँ पर संस्कृत वर्णमाला हलंत में चलती है इसलिए य आधा है। ये क्या करेगा, की पर आधे न की बिंदी लगाएगा किन, और च न में आ मिक्स करेंगे किन च न। सेकंड चरण रिपीट, त्रिषु लोकेषु किंचन। पहला और दूसरा चरण साथ में, न मे पार्थास्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन। तीसरा चरण, ना न, न में अ मिक्स किया ना न, वा के साथ आधा प वाप और त में अ मिक्स करेंगे वाप त, म में अ मिक्स किया म, वा के साथ आधा प वाप, फिर त के साथ आधा व तव और य पूरा तव्य, शब्द पूरा आने के बाद य पे अनुस्वार आधा म, मवाप्तव्यम। तीसरा चरण एक साथ, नानवाप्तमवाप्तव्यम। चौथा चरण, व पूरा है, त के ऊपर आधा र, व के साथ करेंगे वर और त में अ मिक्स करेंगे वर त एव, व में अ मिक्स किया एव, च में अ मिक्स किया च, क पूरे के साथ म के ऊपर जो आधा र है उसको पढ़ेंगे कर, म में अ मिक्स करते हुए मणि, कर मणि। चौथा चरण फिर से, वर्त एव च कर्मणि। तीसरा और चौथा चरण साथ में, नानवाप्तमवाप्तव्यम वर्त एव च कर्मणि। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, न मे पार्थास्ति कर्तव्यं त्रिषु लोकेषु किंचन नानवाप्तमवाप्तव्यं वर्त एव च कर्मणि। एक बार फिर से, न मे पार्थास्ति कर्तव्यं त्रिषु लोकेषु किंचन नानवाप्तमवाप्तव्यं वर्त एव च कर्मणि। श्लोक का अर्थ देखते हैं।
भगवान पिछले श्लोकों में अर्जुन को आसक्ति रहित होकर कर्तव्य कर्म करने के लिए कह रहे हैं, जिसमें भगवान ने अर्जुन को कहा कि आसक्ति रहित होकर कर्म करने से मनुष्य परमात्मा की प्राप्ति कर सकता है। फिर भगवान ने इस चीज़ का उदाहरण भी दिया कि ऐसा कौन है जिन्होंने आसक्ति रहित होकर कर्म करके परमात्मा की प्राप्ति की। उसके लिए भगवान उदाहरण देते हुए राजा जनक जैसे अनेक महापुरुषों का उदाहरण दे रहे हैं कि राजा जनक जो माँ सीता के पिता स्वरूप थे, पिता थे, उन्होंने गृहस्थ आश्रम में रहकर आसक्ति रहित होकर कर्म करके परमात्मा की प्राप्ति की थी। और कर्म करने से फिर लोक संग्रह कैसे होता है, क्योंकि भगवान ने ये बोला अर्जुन को कि तुम लोक संग्रह के लिए कर्तव्य कर्म करो, तो कर्म करने से लोक संग्रह कैसे होता है उसको भगवान ने पिछले श्लोक में बताया कि जो श्रेष्ठ मनुष्य जिस जिस प्रकार से आचरण करता है, दूसरे मनुष्य पर भी उसके आसक्ति रहित होकर कर्तव्य कर्म करने से एक छाप पड़ती है और दूसरे मनुष्य भी वैसा ही आचरण करने लग जाते हैं। तो अब भगवान आगे के जो तीन श्लोक हैं 22, 23 और 24, उसमें उदाहरण देकर लोक संग्रह की पुष्टि करेंगे। न, न यानी नहीं, मैं यानी मुझे, पार्थास्ति यानी पार्थ धन अस्ति, थ में अ की मात्रा, अस्ति में अ की मात्रा, अ और अ मिलकर आ बना, इसलिए पार्थास्ति बन गया। ठीक है, पार्थ, पार्थ भगवान अर्जुन को संबोधित करते हुए बोल रहे हैं, हे पार्थ। उसके बाद में अस्ति, अस्ति यानी है, कर्तव्यम कर्तव्य, त्रिषु, त्रिषु यानी तीनों, लोकेशु यानी लोकों में, किंचन यानी कुछ, नानवाप्त, देखो ना न तो न धन, न यानी क्या हो जाता है नहीं, अब न धन अनवाप्तव, म पूरा है ना, म का आधा म इसके साथ करेंगे तो क्या बन जाएगा अनवाप्तम, न धन अनवाप्तम, न यानी नहीं, अनवाप्तम यानी अप्राप्त है। अब फिर जो म आधा म अपन ने वाप्त के साथ जोड़ा, म में जो अ मिक्स किया था उससे बन जाएगा अवाप्तव्यम, अवाप्तव्यम यानी प्राप्त करने योग्य। वर्त, वर्त यानी लगा रहता हूँ, एव यानी ही, च यानी और, और कर्मणि यानी कर्तव्य कर्म में। तो क्या बोला भगवान ने, हे पार्थ, इस मुझे तीनों लोकों में न तो कोई कुछ कर्तव्य है और न ही प्राप्त करने योग्य कोई वस्तु है, मतलब ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो मुझे अप्राप्त है, फिर भी मैं कर्तव्य कर्म में लगा रहता हूँ। भगवान अर्जुन को अपना उदाहरण देते हुए कहते हैं कि इन तीनों लोकों में मेरे लिए करने के लिए कुछ भी शेष नहीं है और ऐसी कोई वस्तु मुझे अप्राप्त नहीं है, मतलब जो प्राप्त नहीं है जिसे मैं प्राप्त करने के लिए कर्तव्य कर्म करूं, फिर भी मैं कर्तव्य कर्म में लगा रहता हूँ। भगवान यहाँ पर अपना किसी एक लोक के बारे में नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि भगवान एक लोक तक सीमित ही नहीं है। भगवान तो तीनों लोकों के बारे में बात करते हुए अर्जुन को बताते हैं कि तीनों लोकों में मेरे लिए कोई कर्तव्य नहीं है, लेकिन कोई कर्तव्य शेष नहीं है। क्यों? क्योंकि भगवान के लिए कुछ भी पाना शेष नहीं है, सब कुछ भगवान को मिला हुआ है। जबकि मनुष्य कुछ ना कुछ पाने के लिए कर्तव्य कर्म करता है। तो भगवान क्या कहना चाहते हैं अर्जुन को कि कुछ भी न तो करना शेष, न ही कुछ भी पाना शेष, फिर भी मैं कर्तव्य कर्म करता हूँ। तो फिर कर्तव्य भगवान किसके लिए करते हैं? जब भगवान के लिए न तो कुछ पाना शेष है और न ही कुछ करना शेष है। भगवान केवल दूसरों के हित के लिए अवतार लेते हैं। ये हमें पता भी है कि भगवान ने ये श्लोक अध्याय चार में बोल के भी बताया है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब भगवान अवतार लेते हैं। फिर उसके बाद में भगवान ने बोला परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम। दुष्कृता मतलब कि साधुओं की रक्षा और दुष्टों का विनाश करने के लिए। तो भगवान की जो जो भी अवतार लेने के कारण है वो केवल दूसरों के हित के लिए हुए, धर्म की स्थापना करने के लिए, अधर्म का नाश करने के लिए, साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए हो, चाहे पापी पुरुषों का विनाश करने के लिए। तो ये सब कर्तव्य कर्म भगवान के लिए कुछ भी करना और कुछ भी पाना शेष नहीं होते हुए भी केवल दूसरों के हित के लिए कर्तव्य कर्म करना है, इसलिए भगवान अवतरित होते हैं। अवतार के अलावा भी भगवान ने जो सृष्टि की रचना की है, इससे भी भगवान को कुछ चाहिए नहीं, लेकिन भगवान हम सभी जीवों के उद्धार के लिए इस सृष्टि की रचना करते हैं कि हम मनुष्य शरीर पाकर अपने कर्तव्य कर्म को आसक्ति रहित होकर केवल दूसरों के हित की भावना से करके इस मनुष्य जीवन से परमात्मा की प्राप्ति कर सके और इन चौरासी लाख योनियाँ, नरक, इन सब का भुगतान हम चुका दे, क्योंकि यहाँ हमको जाना ही नहीं पड़े। मनुष्य शरीर में इस तरह हम परमात्मा की प्राप्ति कर लें। तो भगवान ने हर सभी कार्य जो किए हैं वो केवल चाहे सृष्टि की रचना हो, चाहे उनके अवतार लेने का कार्य हो, चाहे यहाँ आने के बाद में जो भी किया गया कार्य हो, वो केवल दूसरों के हित की भावना रखकर किया। जबकि भगवान के लिए न तो कुछ पाना शेष है, न कुछ करना शेष है। तो इस तरह भगवान अर्जुन को उदाहरण देते हुए कहते हैं कि जिस तरह मेरे अवतार लेने का कारण, इस सृष्टि की रचना करने का कारण और तीनों लोकों के हर कर्तव्य कर्म के पीछे केवल दूसरों का हित है, वैसे तुम्हें भी दूसरों के हित का भाव रखते हुए आसक्ति रहित होकर कर्तव्य कर्म करना चाहिए। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।